नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं आर के Trading. दोस्तों आज तारीख है दो जनवरी दो हज़ार बीस और यहां पर हम लोग BANKING STOCKS की एनालिसिस करेंगे। देखेंगे कौन सा BANKING STOCKS किस लेवल पर खड़ा है, कहां सपोर्ट ले रहा है, कहां रेजिस्टेंस ले रहा है और आगे हमारा उसमें क्या पोजीशन बन सकता है। दोस्तों कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं है, डिस्क्लेमर हमेशा याद रखें और ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह मशवरा कर लें। तो अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल का आइकन भी प्रेस कर दें जिससे मेरे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं एनालिसिस। सबसे पहला है एक्सिस बैंक का। एक्सिस बैंक का ये डेली का चार्ट है, जैसा कि आपको यहाँ क्लियर दिख रहा है। मैंने कल भी बोला था एक्सिस बैंक में कि ये ऊपर जाने के लिए कम से कम सात सौ पैंसठ इसको ब्रेक करना पड़ेगा, हेवी रेजिस्टेंस है। और नीचे की साइड में अगर ये सात सौ पैंतालीस ब्रेक करता है तो एक बार ये नीचे सात सौ पैंतीस के लेवल दिखाएगा, लेकिन उसको ब्रेक नहीं किया और इसी के आसपास में ना उसके हाई को ब्रेक कर रहा है ना लो को, वहीं पर ये कंटिन्यू ट्रेड कर रहा है। हमारे लिए पोजीशन अब भी ओपन है कि अगर ये नीचे सात सौ पैंतालीस को ब्रेक करता है तो एक बार सात सौ पैंतीस का लेवल टेस्ट करेगा। ऊपर सात सौ अस्सी का अगर इसको लेवल दिखाना है तो एक बार सात सौ पैंसठ के लेवल को पहले ब्रेक करने दीजिए, फिर पोजीशन बनाएंगे। बैंक ऑफ बड़ौदा देखिए continue one time, two time, three and ये फोर, ये चौथा बार है जब ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना के इस रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करने का कोशिश कर रहा है, लेकिन हम लोगों को इसमें भी फंसने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक सौ आठ के ऊपर निकलेगा तब हम लोग एक पोजीशन बनाएंगे, एक सौ पंद्रह रुपये के टारगेट के लिए पोजिशनली इसको होल्ड कर सकते हैं। एक सौ आठ रुपये के ऊपर अभी बिल्कुल भी नहीं। यहाँ से हो सकता है ये रेजिस्टेंस लेके नीचे आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, जैसा कि पीछे इसके साथ ऐसा ही हुआ है। तो एक बार एक सौ आठ रुपये के ऊपर क्लोज हो जाए, एक से दो दिन सस्टेन कर जाए, फिर हम लोग उसमें पोजीशन बनाने की सोच सकते हैं। बैंक ऑफ इंडिया सेम इसी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेता हुआ कंटिन्यू ऊपर चला जा रहा है। अगर ये नीचे अड़सठ को ब्रेक करता है तो वीक हो जाएगा, पैंसठ के लेवल दिखाएगा। लॉन्ग का पोजीशन अगर बनाना है हमें तो अठहत्तर के ऊपर बनाएंगे, अठहत्तर के ऊपर बनाएंगे, फिर हम पचासी के टारगेट के लिए वेट करेंगे बैंक ऑफ इंडिया में। केनरा बैंक काफ़ी बुलिश बड़ी कैंडल, आज तो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा एक्सपायरी के डे की वजह से सारे शॉर्ट कवर हुए। ये जितने शॉर्ट बने थे आप देख रहे हैं, ये सारे शॉर्ट को इसने एक दिन में कवर कर लिया। अब कल अगर ये ऊपर दो सौ बत्तीस या इकतीस से लेकर बत्तीस तक को अगर ये ब्रेक करता है, two thirty one to two two thirty two यानी दो सौ इकतीस बत्तीस को अगर ब्रेक करता है तो दो सौ पैंतीस से लेकर अड़तीस तक का एक टारगेट इंट्राडे में ये आपको दिखा सकता है केनरा बैंक। फेडरल बैंक मैंने कहा था बानवे के ऊपर पोजीशन बनाएंगे, उसके पहले कुछ भी नहीं कर सकते और वो भी क्लोजिंग बेसिस पे। तो बिल्कुल राइट जगह पे ये देखिए खड़ा है। आज एक ही दिन में, कल से लेकर इसने आज एक ही दिन में इसने कितने परसेंट का मूव कर दिया है, चार परसेंट का लगभग मूवमेंट किया और बानवे के ऊपर जाके क्लोज हो चुका है बानवे पॉइंट दो पाँच। अब कल इस लेवल को बस ये होल्ड कर ले तो अच्छी बात है, पोजीशन इंट्राडे में बन सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन डिलीवरी लेके तभी जाएंगे जब ये बानवे के ऊपर क्लोजिंग रहेगा, यानी उसके ऊपर ही ट्रेड करता हुआ रहेगा, तब फिर हम लोग सौ के टारगेट के लिए इसको होल्ड कर सकते हैं फेडरल बैंक को।
अगर ये कल नीचे नब्बे के नीचे आ जाता है तो वापस से फिर ये अठासी के लेवल को आपको टेस्ट करने की कोशिश करेगा। H D F C bank, एक मूवमेंट मिल सकता है H D F C bank में कल। देखिए बिल्कुल इसके रेजिस्टेंस लाइन को पास में जाके टेस्ट कर रहा है ये H D F C bank, तो इस पर नज़र बना के कल रखिए। अगर कल ये बारह सौ नब्बे अगर ये ब्रेक करता है तो एक बार ये तेरह सौ तेरह सौ बीस का टारगेट देने की क्षमता रखता है H D F C bank. I C I C I bank बहुत अच्छे तरीके से अपनी सपोर्ट को होल्ड कर रहा है। यहाँ देखिए इसने, हालांकि चार्ट पे ये वीक है, मैं अभी भी बोल रहा हूँ चार्ट पे ये बिल्कुल वीक है, थोड़ा सा डेली के चार्ट पे वीक हो चुका है, लेकिन अपने सपोर्ट प्राइस को बहुत अच्छे से होल्ड कर रहा है। जो सपोर्ट है पाँच सौ पैंतीस रुपये का, उसको बहुत अच्छे से होल्ड कर रहा है। उसके नीचे जाता है पाँच सौ चौंतीस के आसपास जाता है, फिर वापस आके ऊपर क्लोज कर देता है। तो पाँच सौ पैंतीस के नीचे अगर ये क्लोज करता है तो वीक हो जाएगा आई सी आई सी आई बैंक, फिर नीचे के लेवल दिखाएगा लगभग पाँच सौ पच्चीस तक का। और यहाँ पर जब तक ये होल्ड कर रहा है ठीक ठाक है, लेकिन लॉन्ग पोजीशन बिल्कुल नहीं बनाना है। लॉन्ग पोजीशन हम लोग पाँच सौ पचास के ऊपर बनाएंगे पाँच सौ सत्तर के टारगेट के लिए। I D F C first bank पैंतालीस के ऊपर टारगेट बनेगा, पैंतालीस के ऊपर बनेगा बावन के टारगेट के लिए। और अभी आज स्टॉक ने जो हाई लगाया है लगभग forty six point forty six point six five five का लगाया है, तो बावन के टारगेट के लिए इसको होल्ड किया जा सकता है। स्टॉक में कोई खराबी नहीं है, ठीक ठाक है, स्टॉक में कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इंडियन बैंक इतना मार्केट मूवमेंट में आया, इतना मूवमेंट में आया, लेकिन ये स्टॉक में देखिए कोई मूवमेंट नहीं है दोस्तों, बिल्कुल कैंडल पता ही नहीं चल रहा है। इसलिए हमें लॉन्ग पोजीशन इसको एक सौ दस के ऊपर, एक सौ आठ के ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे बनाना होगा। एक सौ आठ को अगर ये क्लोज करता है ऊपर की तरफ में, तब एक सौ पंद्रह के टारगेट के लिए और एक सौ बीस के टारगेट के लिए पोजीशन बनेगा। उसके पहले इंडियन बैंक पे सिर्फ आप नज़र बना के रखिए, इसमें ट्रेड नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसका चार्ट वीक है, कमजोर है। इंडसइंड बैंक यहाँ से ज़बरदस्त दो सौ डी एम ए से रिवर्सल लिया है, जैसा कि कल कहा था कि यहाँ से अगर रिवर्सल लेना होगा, सही जगह पे खड़ा है रिवर्सल लेने के लिए, रिवर्सल लिया है। लेकिन अभी हमें लॉन्ग पोजीशन अगर बनाना होगा तो इस पिंक लाइन के ऊपर बनाएंगे, यानी कि पंद्रह सौ सत्तर को ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा तो एक बार सोलह सौ के टारगेट के लिए पोजीशन बना सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है सोलह सौ के पास, फिर वहाँ से एक सेलिंग का प्रेशर आ सकता है, फिर ये गिर सकता है। नीचे की साइड में अगर ये चौदह सौ साठ को ब्रेक करेगा थोड़ा वीक हो जाएगा, चौदह सौ के टारगेट के लिए सेल किया जा सकता है। कोटक बैंक चार्ट पे ये भी थोड़ा वीक है, यहाँ पे जितने आप देख रहे हैं प्रॉफिट बुकिंग आज होना चाहिए था तो इसको अप जाना चाहिए था, लेकिन ये अब गया नहीं है, इसका मतलब ये चार्ट पे ऑलरेडी थोड़ा वीक है। ऊपर की तरफ में पोजीशन अगर इसको बनाना होगा तो सोलह सौ नब्बे के ऊपर क्लोज करना पड़ेगा। सोलह सौ नब्बे के ऊपर क्लोज करेगा तो वापस ये अपर बैंड को टेस्ट करेगा सत्रह सौ तीस को। हालांकि अगर कल ये स्टॉक निकल जाता है सोलह सौ साठ के नीचे निकल जाता है, थोड़ा वीक और हो जाएगा, फिर ये आपको सोलह सौ चालीस तक के टारगेट इंट्राडे में देने की क्षमता रखता है Kotak bank. Orient bank of commerce यानी कि O B C no trading zone में है।
आप इसको इस ट्रेंड लाइन को आप ऐसे भी चाहें तो ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ आपको ब्रेकआउट होता हुआ दिखेगा कि ये ब्रेकआउट हो रहा है, पर उतना ज़्यादा मूवमेंट इसमें है नहीं, वॉल्यूम भी खास जनरेट होता नहीं है इसमें। तो अगर जिन लोगों ने पोजीशन बना रखा है तो स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए, फिफ्टी रुपीज़ का इसको होल्ड कर सकते हैं। पी एन बी ब्रेकआउट हो गया इस ट्रेंड लाइन का, जैसा कि कहा था कि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जब तक ये क्लोज नहीं करेगा सिक्सटी सिक्स के ऊपर हम लोग पोजीशन नहीं बनाएंगे। सिक्सटी फाइव के ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे पोजीशन के लिए बोला था। स्टॉक ने आज जो हाई लगाया है लगभग सिक्सटी सेवन का, तो सेवेंटी रुपीज़ के टारगेट के लिए इसको पोजीशन होल्ड किया जा सकता है। स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए इस कंडीशन में सिक्सटी थ्री रुपीज़ का, तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अगला स्टॉक है आर बी एल बैंक। इसने भी ब्रेकआउट दिया हुआ चार्ट पे, लेकिन मेरा व्यू इस पे निगेटिव, न्यूट्रल व्यू है। निगेटिव क्या रहेगा, न्यूट्रल व्यू है मेरा इस स्टॉक्स पे पार्टिकुलर, क्योंकि मैं उस तरह के स्टॉक्स में ट्रेड नहीं करता जो एक ही दिन में, एक से दो दिन में तीस से चालीस परसेंट अगर गिर जाता है ये गिरावट, ये लंबी वाली, फिर उसको कवर करने में टाइम भी लगाता है, तो मैं वैसे सब स्टॉक्स में काम नहीं करता। तो मेरा इस पर न्यूट्रल व्यू है। जिन लोगों ने पोजीशन बना रखा है तीन सौ पंद्रह रुपये का स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए। एस बी आई इतना अच्छा मूवमेंट आया पूरे बैंक में, लेकिन ये तो अभी भी इस बॉक्स में ही काम कर रहा है। इस बॉक्स के ऊपर जब तक नहीं निकलेगा कोई पोजीशन नहीं बनेगा। तीन सौ चालीस के ऊपर एक बार निकलता है, तीन सौ इकतालीस ज़्यादा बेस्ट होगा, तो एक बार तीन सौ पचास के टारगेट के लिए होल्ड कर सकते हैं एस बी आई को। Yes bank no trading zone में न्यूट्रल व्यू है, इस पर कोई व्यू नहीं है। यूनियन बैंक, इसका चार्ट हम लोग दूसरे टर्मिनल पे देख लेते हैं। यूनियन बैंक, चलिए यूनियन बैंक का चार्ट ओपन करेंगे। यूनियन बैंक लगा होगा आप लोगों को कि इस मैंने अशोक लेलैंड का चार्ट खोला नहीं, ऐसा नहीं है, वहाँ पे एक ओपन करना पड़ता है फिर वहाँ पे टाइप करना पड़ता है। तो यूनि ये है यूनियन बैंक का चार्ट। यूनियन बैंक एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, जैसा कि कहा था तिरेपन के नीचे अगर ये निकलेगा तो वीक हो जाएगा। तिरेपन के नीचे नहीं निकला, यहाँ से एकदम बाउंस बैक लिया है और यहाँ पे होल्ड कर रहा है। तो अगर तिरेपन के ऊपर जब तक बना हुआ है कोई दिक्कत नहीं है, आप इसमें बने रह सकते हैं। स्टॉप लॉस मेंटेन कर लीजिए उस कंडीशन में लगभग लगभग अड़तालीस रुपीज़ का। और यहाँ से एक बाउंस अगर लेगा तो ये अप साइड में जाने की कोशिश करेगा, सॉरी दोस्तों, ये अप साइड में जाने की कोशिश करेगा, जो आता है इकसठ का एक लेवल। तो दोस्तों ये था BANKING STOCKS पे मेरा अपना व्यू। अगर पसंद आता है वीडियो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।